नमस्कार भक्तजनों, मैं आपको श्रावण मास का दूसरा अध्याय सुना रही हूँ। इस अध्याय में आपको ये सभी बातों की जानकारी मिलेगी कि इस मास में किस दिन कौन सा व्रत करना चाहिए। भगवान शंकर सनत कुमार जी से बोले, हे ब्रह्मपुत्र, आप नम्र हैं, आप श्रद्धालु हैं, समस्त बारह गुणों से युक्त श्रोता हैं। आपने श्रावण मास के बारे में जो पूछा है तथा जो पूछने से रह गया है, वह सब मैं तुम्हें विस्तार पूर्वक बताता हूँ। आपके पिता ब्रह्मा बहुत उद्दंड थे, इसलिए उन्हें अपना पांचवा सिर गंवाना पड़ा। वे मत्सरता को छोड़ मेरी शरण में आए। मैं जो कुछ बताने जा रहा हूँ उसे एकाग्रचित होकर सुने। श्रावण मास में नियमों का पालन कर व्रत रखकर सायकाल को चार बजे भोजन करना चाहिए। एक मास तक रुद्राभिषेक करना चाहिए। अपनी प्रिय किसी एक वस्तु का त्याग करें। पुष्प, फल, धान्य, तुलसी की मंजरी युक्त पत्ती और बेल पत्रों से मेरी लक्ष्य पूजा करें। कोटिलिंग पूजन करें। ब्राह्मणों को प्रेम पूर्वक भोजन कराएँ। नियम का पालन करें। मुझे पंचामृत से अभिषेक अति प्रिय है, अतः उसे भी करें। इस मास में किया जाने वाला काम अनंत फल देने वाला है। इस मास में भूमि पर शयन करना चाहिए, ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए, सदा सत्य बोलना चाहिए, पत्तल में भोजन करें, प्रातः काल स्नान ध्यान करें, इंद्रियों को वश में रखना चाहिए, एकाग्र मन से प्रतिदिन मेरी पूजा करें। इस महीने में मंत्रों का पुनश्रवण भी उत्तम सिद्धि देने वाला है। गायत्री मंत्र ओम नमः शिवाय का जाप करें। श्री सूक्त का जाप और भी अधिक फलदायक है। ग्रह यज्ञ, कोटि होम, लक्ष होम तथा अयुत होम करने पर सत्य फलता है, मानवांछित फल प्राप्त होता है। जो प्राणी इस महीने में एक दिन भी व्रत को छोड़ देता है, वह महाप्रलय तक घोर नरक में जाता है। मुझे श्रावण मास से अधिक और कोई भी प्रिय मास नहीं है। यह मास फलदायक है तथा निष्काम भाव से किए गए कर्म के फलस्वरूप मोक्ष प्रदान करने वाला है। हे सनत कुमार, इस मास में करने योग्य जो धर्म कहे गए हैं उन्हें ध्यान पूर्वक सुनो। रविवार को सूर्य का व्रत करना चाहिए। सोमवार का दिन मेरी पूजा का दिन है। श्रावण मास के प्रथम सोमवार से प्रारंभ करके साढ़े तीन मास तक अर्थात कार्तिक मास की अमावस्या तक होने वाला संपूर्ण कामना का अर्थ सिद्धि प्रदाता रोटक नामक व्रत कहलाता है। मंगलवार के दिन मंगला गौरी का व्रत रखा जाता है। बुधवार को बुध का व्रत, बृहस्पतिवार को गुरुदेव का व्रत, शुक्रवार को जीवंतिका देवी का व्रत रखते हैं। शनिवार को हनुमान तथा नरसिंह का व्रत रखा जाता है। अब मैं तुम्हें तिथियों के अनुसार होने वाले व्रतों को बताता हूँ। श्रावण मास के शुक्ल पक्ष की द्वितीया तिथि को औदुम्बर नाम का व्रत, होता है। शुक्ल पक्ष की तृतीया को गौरी का व्रत होता है। श्रावण शुक्ल चतुर्थी को दुर्वा गणपति नामक व्रत होता है। इसे विनायक चतुर्थी व्रत या गणेश चौथ का व्रत कहते हैं। श्रावण शुक्ल पंचमी को नाग पूजन का व्रत रखा जाता है। श्रावण शुक्ल षष्ठी के दिन सुपोदन व्रत रखा जाता है। श्रावण शुक्ल सप्तमी को शीतला देवी का व्रत रखा जाता है। अष्टमी और चतुर्दशी तिथि में देवी का पवित्रारोपण करना चाहिए। श्रावण मास की कृष्ण तथा शुक्ल पक्ष की नवमी को नक्त व्रत का विधान है। शुक्ल पक्ष दशमी को आशा नामक व्रत किया जाता है। कोई कोई मनुष्य श्रावण मास की दोनों पक्षों की एकादशी को आशा व्रत कर रखते हैं। श्रावण शुक्ल पक्ष की द्वादशी को भगवान विष्णु का पवित्रारोपण करना कहा गया है, इसलिए इस तिथि को भगवान हरि का श्रीधर नाम से अर्चन उत्तम गति प्रदान करता है। श्रावण शुक्ल पक्ष में को पूर्णिमा को उत्सर्जन, उपाकर्म, सपाती, रक्षाबंधन, श्रावणी कर्म, सर्प बलि तथा हयग्रीव जयंती मनाई जाती है। हयग्रीव नामक भगवान विष्णु का अवतार माना गया है। उपरोक्त सातों व्रत श्रावण शुक्ल पूर्णिमा को मनाए जाते हैं। श्रावण कृष्ण चतुर्थी को संकुष्टी चतुर्थ, जिसे आम भाषा में संकट चौथ कहते हैं, तथा कृष्ण पक्ष की पंचमी को मानव कल्पादि व्रत रखा जाता है। श्रावण कृष्ण अष्टमी को भगवान श्री हरि श्री कृष्ण नाम से सोलह कलाओं से युक्त अवतार लिया था। उस दिन व्रत तथा महोत्सव मनाया जाता है। श्रावण मास की अमावस्या के पिठौरा व्रत का विधान है। इस दिन कुशोत्पादन करें, वृषभों का पूजन करें। श्रावण शुक्ल पक्ष की प्रतिमा से लेकर समस्त तिथियों के अलग अलग देवी देवता हैं। प्रतिपदा के अग्नि, द्वितीया के ब्रह्मा और तृतीया तिथि की गौरी, चतुर्थी तिथि के गणेश, पंचमी तिथि के नाग, षष्ठी तिथि के स्कंद और सप्तमी तिथि के सूर्य, अष्टमी तिथि के भगवान शिव, नवमी तिथि की दुर्गा, दशमी तिथि के यम, एकादशी तिथि के विश्वदेव स्वामी हैं। द्वादशी तिथि के श्री हरि और त्रयोदशी तिथि के कामदेव, चतुर्दशी तिथि के शिव और पूर्णिमा के स्वामी चंद्रमा हैं। अमावस्या के स्वामी पितर हैं। जिस देव की जो तिथि है उस तिथि को उस देवता की पूजा अर्चना करनी चाहिए। इस श्रावण मास में प्राय अगस्त्य नक्षत्र का उदय होता है। सिंह राशि पर सूर्य के संक्रमण के दिन से 12 अंश 40 घड़ी बीत जाने पर अगस्त्य नक्षत्र का उदय होता है। अगस्त्य नक्षत्र को सात दिन पहले से ही अर्घ देना शुरू कर देना चाहिए।
बारह महीनों में सूर्य भगवान अलग अलग नाम से प्रज्वलित होते हैं। श्रावण मास में गर्भास्त नाम से प्रज्वलित होते हैं, इसलिए श्रावण मास में भक्ति पूर्वक सूर्य देव का पूजन करना चाहिए। श्रावण मास में साग का त्याग करना चाहिए। भाद्रपद मास में दही, आश्विन मास में दूध और कार्तिक मास में दाल का त्याग कर देना चाहिए। हे मुनि श्रेष्ठ, इस श्रावण मास में मनाए जाने वाले व्रत और धर्मों का सविस्तार रूप से वर्णन करना कई सौ वर्षों में भी पूरा नहीं हो सकता। भक्तजन मेरे या श्री हरि के प्रति संपूर्ण व्रत रखें। मेरे और श्री हरि में कोई भेद ना करे। मेरे भक्त श्री हरि को प्रिय हैं और श्री हरि के भक्त मुझे प्रिय हैं। जो प्राणी इसमें भेदभाव की कल्पना करते हैं या करेंगे वे नरकगामी होते हैं। हे सनत कुमार, आप श्रावण मास में धर्म का पालन कीजिए। बोले शंकर भगवान की जय।